हे दोस्तों इन्फोटीबी हिंदी एक बार फिर आजिर है एक नई वीडियो के साथ आज की इस वीडियो में हम जानेंगे तुलसी के सेवन से होने वाले लाभों के बारे में तुलसी में बिटामिन A, बिटामिन K, बिटामिन C, कैलसियम, आईरन, जिंक और मेगनीज भरपूर मातरा में पाए जाते हैं आयुरुवेद में तुलसी को औसधिय कुणों का खाजाना माना गया है तुलसी में एंटी सेप्टिक, एंटी फंगल, एंटी ऑक्सिडेंट और एंटी बैक्टिरियल गुन पाए जाते हैं जिस कारण हमें तुलसी का सुभा सुभा खाली पेट नियमित सेवन करने से बिभिन परकार के स्वास्त वर्धक लाभ मिलते हैं अगर आपकी पर्तिरोधक छम्ता कम है तो आपको नियमित तोर पर तुलसी का सेवन करना चाहिए सरदी जुखाम में तुलसी का सेवन करने से तुलसी में मौजूद यूजिनॉल और एंटी ऑक्सिडेंट, म्यूकस और बलगम को पहार निकालने में मदद करते हैं तुलसी का सेवन मलेरिया, अस्थमा और निमोनिया से गरसित मरीजों के लिए किसी वरदान से कम नहीं तुलसी का अद्रक और सहथ के साथ रस बना कर पीने से लंबे समय से फेपड़े में जमा वलगम बहार निकलता है तुलसी में एंटिफंगल गुण होने के कारण तुलसी तचा संबंधी विमारियों को दूर करती है तुलसी का सेवन करने से कील मुहा से और डेंडरफ की समस्या दूर होती है तुलसी का सेवन गठिया बाद से गरसित मरीजों के लिए किसी वरदान से कम नहीं नियमित तोर पर तुलसी का सेवन करने से सरीर में यूरिक एसिट का इस्थर कम होता है जिस से सरीर में सूजन और जोणों का दर्द दूर होता है तुलसी का सेवन कैंसर के मरीजों के लिए बेहद उपियोगी है नियमित तौर पर तुलसी का सेवन करने से ओरल और ब्रेस्ट कैंसर की ग्रोथ में कमी आती है तुलसी लेवर को डिटॉक्सिफाई कर पाचन तंत्र को मजबूती परदान करती है तुलसी में मौजूद एंटी डिप्रेसेंट और एंटी एंग्जाइटी गुण मानसिक तनाव को दूर करने में काफी मदद करते हैं तुलसी का सेवन गरम पानी में तुलसी का रस निचोड़ कर या गरम पानी में तुलसी को उबाल कर करना चाहिए तो दोस्तो यह मेरा एक छोटा सा परियास था आपको तुलसी के सेवन से होने वाले लाभों के वारे में बताने का अगर आपको आज का मेरा यह परियास पसंद आता है तो एक प्यारी सी टिपणी आउश्य कीजिएगा धन्यवाद